नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। गर्भावस्था में अक्सर देखी जाने वाली समस्या यानी खून की कमी। जी हाँ, भारत में लगभग 80 टू 90 परसेंट गर्भवती महिलाओं को खून की कमी का सामना करना पड़ता है। हीमोग्लोबिन की कमी जिसके कारण एनीमिया हो सकता है और एनीमिया के कारण शिशु के ग्रोथ पर भी बुरा असर पड़ सकता है। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे वह कौन-कौन सी बातें हैं, वह कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें आपको फॉलो करना है, जिन्हें आपको खाने में इस्तेमाल करना है ताकि आपका हीमोग्लोबिन अच्छे से बढ़े। और यदि आपका हीमोग्लोबिन अच्छा रहे तो जच्चा और बच्चा दोनों भी सुरक्षित रहे। गर्भावस्था में खून की आपूर्ति के लिए और हीमोग्लोबिन का स्तर संतुलित रखने के लिए आपका आहार संतुलित होना बहुत ही ज़रूरी होता है। शरीर में यदि आयरन, फॉलिक एसिड और विटामिन बी की कमी होती है तो हीमोग्लोबिन की लेवल भी घटती है और यदि हीमोग्लोबिन कम हो जाता है तो हमें थकान और कमजोरी महसूस होती है और फिर चक्कर आना, सिर दर्द होना ऐसे लक्षण भी दिखाई देते हैं। तो चलिए पहले समझते हैं हीमोग्लोबिन यानी क्या होता है। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं में प्रेजेंट प्रोटीन होता है। यह प्रोटीन अपने शरीर के सभी सेल्स तथा टिश्यूज में ऑक्सीजन पहुंचाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को अंगों से फेफड़ों तक ले आता है। जब शरीर में फॉलिक एसिड भी कम हो जाता है तो हीमोग्लोबिन का स्तर गिरने लगता है और अब गर्भावस्था में इन सभी की डिमांड बढ़ जाती है, इसीलिए आपको प्रॉपर डाइट लेना बहुत ही आवश्यक हो जाता है ताकि विटामिन सी, फॉलिक एसिड और हीमोग्लोबिन की मात्रा अच्छी बनी रहे। चलिए आप जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान आपको खाने में कुछ विशेष चीज़ों को शामिल करना है, वह कौन-कौन सी चीज़ें हैं। पहला है हरी पत्तेदार सब्जियां। हरी पत्तेदार सब्जियां आयरन से भरपूर होती है। आयरन हीमोग्लोबिन बनाने में मदद करता है और एचबी लाल रक्त कोशिकाओं को बनाता है। इसीलिए आपके आहार में हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, ब्रोकली, धनिया, पुदीना, गोभी इत्यादि आपको शामिल करना है। इन हरी सब्जियों में हमें विटामिन और ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं जो हीमोग्लोबिन की मात्रा अच्छे से बनाए रखने में मदद करते हैं। दूसरा है ड्राई फ्रूट्स। जी हाँ, बहुत बार गर्भावस्था में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ड्राई फ्रूट्स खाना कितना सुरक्षित है। इसके लिए आप मेरा ये वीडियो अवश्य देखें। ड्राई फ्रूट्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सुरक्षित होते हैं कम मात्रा में। ड्राई फ्रूट्स में स्पेशली खजूर और अंजीर आपको खाने हैं। खजूर और अंजीर में आयरन की भरपूर मात्रा होती है जिससे हीमोग्लोबिन की लेवल बढ़ने में मदद मिलती है।
इसके अलावा अखरोट, किशमिश और बादाम भी आप गर्भावस्था में खा सकती है, जिससे हीमोग्लोबिन बढ़ने में मदद मिलती है। तीसरा है ताज़े फल, जैसे संतरा, अनार, अमरूद, कीवी, इनका सेवन आपको गर्भावस्था में नियमित रूप से करना है तथा आपको सीजनल फ्रूट्स भी खाने हैं। सिर्फ पपया आपको नहीं खाना है। अनार में आयरन बहुत होता है। संतरे में विटामिन सी होता है जो इम्यूनिटी बढ़ाने में हेल्प करता है और हीमोग्लोबिन के स्तर को भी बढ़ाता है। चौथा है पल्सेस यानी दालें। दालों में आयरन और प्रोटीन अधिक होता है। मटर, दालों में और बीजों में विटामिन और मिनरल्स तथा फाइबर्स, आयरन और प्रोटीन भी होता है। गर्भवती को इन सभी न्यूट्रिशंस की बहुत आवश्यकता होती है, इसीलिए आपको बेबी के अच्छे ग्रोथ के लिए आपके आहार में पल्सेस यानी दालों को अवश्य शामिल करना है। पांचवा है फॉलिक एसिड से युक्त पदार्थों को भी आपको शामिल करना है आपके आहार में। यदि फॉलिक एसिड कम मात्रा में शरीर में होता है तो हीमोग्लोबिन का लेवल भी कम हो जाता है, इसीलिए फॉलिक एसिड से भरपूर जैसे केला, एवोकाडो, कॉर्न, भिंडी, स्प्राउट्स, इनमें फॉलिक एसिड की मात्रा अधिक पाई जाती है, तो इन्हें आहार में ज़रूर शामिल करें। नंबर सिक्स है कुछ विशेष बीज जैसे कद्दू के बीज, बादाम और सूरजमुखी के बीजों में भी आयरन उच्च मात्रा में होता है। सेब, चुकंदर और गाजर, इन्हें भी आपको आहार में शामिल करना है, जिससे आपका हीमोग्लोबिन का लेवल अच्छे से बना रहे। और सातवां और इम्पॉर्टेंट है सप्लीमेंट्स। जी हाँ, आपके गायनेकोलॉजिस्ट जो आपको फॉलिक एसिड तथा आयरन टैबलेट सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं, उन्हें भी आपको प्रॉपरली ज़रूर लेना है। तो इन सात बातों को और चीज़ों को आपको आहार में शामिल करना है ताकि आपका हीमोग्लोबिन अच्छे से बना रहे और बेबी की ग्रोथ भी प्रॉपर हो और आप आपके प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय कर सके। आपका हीमोग्लोबिन अच्छा रहेगा तो आपको थ्रू आउट प्रेगनेंसी हेल्दी और फ्रेश फील होगा और बेबी की ग्रोथ भी अच्छे से होगी। इन बातों के साथ साथ आपको और एक इम्पॉर्टेंट बात भी याद रखनी है और वह है आप आपके शिशु को गर्भ में ही सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण बना सकती है। यह पॉसिबल होता है संजीवन गर्भ संस्कार से। यदि आप ज्वाइन करती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप जो कि आप घर बैठे कर सकती है, तो आप बन सकती है extraordinary mom of extraordinary baby, क्योंकि इस क्लास में आपको सिखाया जाता है थ्रू आउट प्रेगनेंसी आपको क्या-क्या करना है ताकि आपका बेबी बने सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण। इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड कीजिए संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय कीजिए प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ।
धन्यवाद।